आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किस में जयादा कमाने को मिला ये शेर में या निफटी-फिफटी इंडेक्स में 1-1 2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोईस पॉइंट पे मार्केट थी तब 23 मार्थ 2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और करंट प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी एउदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले तीन, जैसे ही मार्केट रिकवर होती है, हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए, निफ्टी के मुकाबले चार, हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले तीन पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे, अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1-1-2014 को एक लाग रुपए इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-1-2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए एक लाग रुपए हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1.12014 के दिन 1 लाग रुपे Nifty 50 Shares में उन्वेस्ट कीए 6 साल बाद 1.12020 के दिन Nifty 50 में उन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस investment की value हो गई और करण Nifty 50 investment की value है शेयर में appreciation ज्यादा हुआ है इसलिए first point शेयर ने जीत लिया है सेगंड पॉइंट शेर में जीता थार्ड पॉइंट निफटी में जीता आधी मेंच में किसने ज्यादा रण बनाए यह IMPORTANT है लेकिन मेंच कंप्लेट होने पर क्या स्कोर बोड है यह सबसे ज्यादा IMPORTANT है ओवराल शेर जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और निफ्टी का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले हैं वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेलिव कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोसिट की होती तो आज उसकी वेलिव हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया स्टोक मार्केट में अगर रिटन ज्यादा है तो रिस्क भी ज्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं बैंक FD तोड़कर शेर खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला चार्ट जो 1-1 2020 से 31st मार्च 2020 का है ये कंपेरिजन है 1st जानवरी 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा ये कंपेरिजन है 1st October 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा ये कंपेरिजन है 1st December 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा तैंक यू